मित्रों, जिसने गीता को नहीं जाना उसका जीवन व्यर्थ है, किंतु आज के व्यस्त जीवन में हमारे पास गीता अध्ययन का समय ही कहाँ है। आपकी इस समस्या के समाधान के लिए इस चैनल पर प्रतिदिन प्रातः छः बजे क्रमानुसार गीता के एक श्लोक पर वीडियो लाया जाता है। केवल पाँच से दस मिनट के हमारे वीडियो को प्रतिदिन देखकर आप संपूर्ण गीता का अध्ययन पूरा कर सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और घंटी के आइकन को दबा दीजिए। हर सुबह छः बजे वीडियो आपके लिए उपलब्ध होगा। कीजिए अपने दिन की शुरुआत भगवद् गीता के श्लोक के साथ। जो श्लोक आपके पीछे छूट गए हैं उनके लिए प्लेलिस्ट का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में उपलब्ध है, वहां जाकर आप पिछले वीडियो देख सकते हैं। चलिए आज के वीडियो को आरंभ करते हैं। श्री भगवान उवाच अशोच्यान अन्वशोचस्त्वं प्रज्ञावादांश्च भाषसे गतासून गतासूंश्च नानुशोचन्ति पांडिताः। नमस्कार मित्रों मित्रों ये जो श्लोक है ये भगवद् गीता के दूसरे अध्याय का ग्यारहवां श्लोक है, जिसे हम आज गहराई से समझेंगे। तो चलिए सबसे पहले इसके अर्थ को समझते हैं। तो जो श्लोक है वो कहता है श्री भगवान उवाच, अर्थात श्री कृष्ण बोले, अशोच्यान अन्वशोचस्त्वम, अर्थात शोक करने योग्य नहीं है जिस पर तुम शोक करते हो। प्रज्ञावादांश भाषसे, अर्थात और ज्ञानी वचन कह रहे हो। गतासून गतासूंश्च, अर्थात जो गया और जो नहीं गया, नानुशोचन्ति पांडिता, अर्थात ज्ञानी लोग उस पर शोक नहीं करते। तो इस श्लोक से जो गीता के मुख्य वचन हैं, जो सारी शिक्षाएं हैं, जो हमारे भारतीय दर्शन के अनुसार होती हैं, उनका आरंभ होता है। अब तक तो जो अर्जुन थे वो अपनी समस्या को बता रहे थे और श्री कृष्ण ने थोड़ा सा कुछ बोला था, किंतु अब यहाँ से तो पूरा आत्मा, सृष्टि और हमारा शरीर और किस प्रकार से अपना जीवन जीना चाहिए, वो सभी उपदेश अब आरंभ हो जाएंगे। तो यहाँ पर जो श्री कृष्ण बोल रहे हैं वो यही बोल रहे हैं कि अर्जुन, भले ही जो तुम बोल रहे हो वो बात जो है वो एक ज्ञानी वचन प्रतीत होता है, किंतु वास्तव में तुम जिस बात पर शोक कर रहे हो उसके ऊपर शोक तुम्हें नहीं करना चाहिए। जो जीवित है या जो मर गया उसके लिए जो ज्ञानी लोग हैं वो कभी भी शोक नहीं करते। तो जो अर्जुन है उनकी जो स्थिति अभी है वो ऐसी इसलिए है क्योंकि वो एक ऐसे युद्ध में आ गए हैं जहाँ पर कि उन्हें अपने प्रियजनों की हत्या करनी पड़ सकती है। पड़ सकती क्या है, पड़ ही रही है। और क्योंकि हम सभी लोग जो हैं वो अपने प्रियजनों से, अपने आप से अपने प्रियजनों से बहुत प्रेम करते हैं, तो निश्चित ही जो है उनकी हत्या करना एक उचित कार्य नहीं दिखता। तो इसी कारण से जो है यहाँ पे श्री कृष्ण बोलते हैं कि ऐसा लग सकता है कि जो तुम कह रहे हो वो एक ज्ञानी वचन है, क्योंकि जो आप कह सकते हैं कि एक सामान्य से व्यक्ति जो होगा वो वास्तव में यही बोलेगा कि अरे हमें अपने प्रियजनों की हत्या नहीं करनी चाहिए। जैसे हमें बोला भी जाता है कि किसी भी जीव की हत्या हमें नहीं करनी चाहिए, तो उस रूप से यदि आप देखें तो पारंपरिक जो ज्ञान है वो यही कहेगा कि आपको हत्या नहीं करनी चाहिए। तो श्री कृष्ण बोल रहे हैं कि जो तुम कह रहे हो वो वास्तव में ऐसा लगता है कि वो एक ज्ञानी वचन है, किंतु जिस बात पे तुम शोक कर रहे हो उस पर तुम्हें शोक करना नहीं चाहिए। तो आप देखिए कि जो हम मानव हैं वो जीवन को एक महत्व देते हैं, किंतु आपने देखा होगा कि हम किसी एक कीड़े मकोड़े के जीवन को कम महत्व देते हैं, जबकि हम मानव जीवन को अधिक महत्व देते हैं। ऐसा हम क्यों करते हैं? इसके पीछे का जो तर्क होता है वो वास्तव में ये होता है कि जो कीड़े मकोड़े का जीवन है वो वास्तव में एक श्रेष्ठ जीवन नहीं है और उसका जो जीवन है वो एक बहुत ही छोटा सा अल्पायु जीवन होता है। यदि हम उस हम आप हम उसको मार भी दें तो वो वैसे भी बहुत लंबे समय तक जीने वाला नहीं था और उसका जो जीवन था वो वैसे भी महत्वपूर्ण नहीं था, तो इसलिए हम उसके जीवन को उतना महत्व नहीं देते, जबकि हम मनुष्य जीवन को अधिक महत्व देते हैं, क्योंकि हमें लगता है कि हम मनुष्य हैं, हम अपने आप को महत्वपूर्ण समझते हैं और उसी रूप में हम जो है बाकी मनुष्य को भी महत्व देते हैं और वहीं पे हम अपने प्रियजनों को तो और भी अधिक महत्व देते हैं, क्योंकि वो जो है वो हमसे जुड़े हुए हैं। तो यहाँ पर हमें ये समझ में आता है कि क्यों जो है हम कीड़े मकोड़े के जीवन को कम महत्व देते हैं और अपने जीवन को अधिक महत्व देते हैं। किंतु यदि आप पूरे सृष्टि के दृष्टिकोण से देखें तो ये जो पूरी सृष्टि है ये तो अनंत काल से अस्तित्व में है और अनंत काल तक अस्तित्व में रहेगी, और ये पूरे इस संपूर्ण ब्रह्मांड को अपने भीतर समाये रखी है, तो ये कहीं अधिक महत्वपूर्ण है हमारे तुलना में। तो यदि हम इस सृष्टि के दृष्टिकोण से देखें तो एक मनुष्य का जीवन जो है वो भी महत्वपूर्ण नहीं है। केवल सौ वर्ष का हमारा जीवन होता है जो कि बहुत ही अल्पायु है, और एक छोटा सा जीवन है जो कि वास्तव में देखा जाए पूरी सृष्टि की तुलना में तो कुछ भी नहीं है। तो उस रूप से यदि आप देखें तो एक कीड़े मकोड़े के जीवन में और एक मनुष्य के जीवन में भी क्या अंतर हो गया? कोई जीवन में अंतर उस रूप में देखा जाए तो नहीं है। ये जो अनंत ब्रह्मांड है, इतना बड़ा ब्रह्मांड है, उसके सामने एक मनुष्य के जीवन की कोई भी कोई भी मूल्य नहीं है उसका। तो जो ज्ञानी व्यक्ति होते हैं वो इस बात को समझते हैं और वो देखते हैं कि मनुष्य जीवन में भी कोई वैल्यू नहीं है उसकी इतनी, उसमें भी कोई अंतर्निहित कुछ उसमें नहीं है ऐसा जो कि हमें चिरस्थायी सुख जो है प्रदान कर सके या चिरस्थायी अस्तित्व प्रदान कर सके। जो ये चिरस्थायी अस्तित्व है उसके सामने ये जो जीवन है इसका कोई मूल्य नहीं है। तो हम आज मरें, चाहे हम दो वर्ष बाद मरें, चाहे हम सौ वर्ष बाद मरें, उससे कोई अंतर नहीं पड़ता है। अंत में सबको मरना ही है। तो ये जो जीवन है ये अस्थायी है और इस अस्थायी जीवन में हमें स्थायित्व को ढूंढना है, उस स्थायित्व के साथ में जुड़ना है, तभी हम जो है वास्तविकता में पूर्णता को प्राप्त कर सकेंगे। वही है जो कि महत्वपूर्ण है। तो श्री कृष्ण यहाँ पे वही बोल रहे हैं कि तुम किस बात के लिए शोक कर रहे हो, इस बात के लिए शोक कर रहे हो तो महत्वपूर्ण है ही नहीं। जो ज्ञानी व्यक्ति होते हैं वो किसी के आने या किसी के जाने पर कभी भी शोक नहीं करते, क्योंकि वो जो चीज़ है वो कभी महत्वपूर्ण थी ही नहीं। इस बात को यहाँ पे श्री कृष्ण बोल रहे हैं। तो आशा करता हूँ कि मैंने इस श्लोक को आपको अच्छे से समझा दिया होगा। चलिए इसी के साथ इस वीडियो को मैं यहीं पे समाप्त करता हूँ। नमस्ते। वीडियो को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद। यदि आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसको अपने प्रियजनों के साथ में साझा करें और इस ज्ञान को और फैलाएं। यदि आपके पास कोई भी प्रश्न है तो मुझसे Instagram पर जुड़िए। वहाँ पर मैं हर शनिवार रात को एक लाइव Q&A session रखता हूँ और आप मुझसे वहाँ पर अपने प्रश्न पूछ सकते हैं। जय श्री कृष्ण।